ही नमस्कार दूस्तों मेरा नाम है यूगेश और आप देख रहे हैं वाईडीटेक्स दूस्तों आज के वीडियो में आपको बताने वाला हूँ कि किस तरह से आप किसी भी एंडोड डिवैसिस के अंदर आइफोन एक्स और आइफोन मैक्स के लाइव वालपेपर यूज़ कर सकते हैं दोस्तों अगर आप भी आपके डिवैस के अंदर इस तरह से लाइव वालपेपर यूज़ करना चाहते हैं तो इस वीडियो का लास तक देखते रहे हैं क्योंकि इस वीडियो के अंदर में आप आपको बताने वाला हूँ कि लाइव वालपर को कहा से डाउनलोड करना है और उसे कैसे यूज़ करना है दोस्तो अगर आप चानल उपर नए हैं तो चानल को सब्सक्राइब कर लिजे और अगर आपको यह वीडियो पसंद आती है तो इस वीडियो का लाइक करना बिल्कुल म में मिल जाएगी लेकन रुकिए ज़रा यह सभी वालपेपर जो है वो सभी वीडियो फॉर्मेट के अंदर है आप यहाँ पर देख सकते हैं यहाँ पर मैं वीडियो को प्ले करता हूं तो यहाँ पर वालपेपर आ जाता है येकिन अगर आपको इन वीडियो को आपके मोब और local आपको यहापर local पर click करना है उसके बाद आपने जो भी live wallpaper की वीडियो download की थी उसे भी यहापर दिखाए देंगी आपको उन्हें यहापर select करना है और यहापर आपको उसे sit कर देना है तो बस हो गया जैसे आप अपने मोबाइल के home screen के उपर जाते हैं यहाँ पर आपको live wallpaper दिखाए देगा यहाँ तक कि आपके mobile के lock screen के उपर भी आपको यह live wallpaper दिखाए देगा तो इस तरह से आप किसी वे android devices के अंदर live wallpaper यूज़ कर सकते हैं wallpaper के वीडियो की पर application के download link आपको description में मिल जाएगी तो बस दोस्तो इस वीडियो में इतना ही अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आए इस वीडियो का like किजिए share किजिए और channel को subscribe करना बिल्कुल मत भूलिए तो कि आपके लिए मैं इसे useful videos लाते रहता हूँ थैंक्स